1857 की क्रांति और mangal pandey की कहानी। सैनिकों में बात फैल गई कि कारतूसों में गाय और सुअर की चर्बी है। कारतूस को मुंह से छीलना पड़ता था, इसलिए हिंदू और मुसलमान सिपाही दोनों बगावत पर उतर आए। mangal pandey को फांसी पर चढ़ा दिया गया। इतना घटनाक्रम आप सब जानते हैं। इस कहानी में हालांकि एक दिलचस्प सवाल छिपा है कि आखिर कारतूस को मुंह से खोलने की ज़रूरत क्या थी? कारतूस में चर्बी ही क्यों लगाई जाती थी? 1857 से पहले भी कारतूसों का इस्तेमाल होता रहा था, फिर 1857 में ही ये सारा हंगामा खड़ा क्यों हुआ? इन सारे सवालों का जवाब है एक बंदूक, 1853 Enfield Musket rifle के नाम से ही जाहिर है कि ये 1853 में बनी थी, लेकिन भारतीय सिपाहियों को इसे 1857 में इशू किया गया। बंदूक बेहतर थी, लेकिन इसमें कारतूस भरने का तरीका अलहदा था। दरअसल पुरानी बंदूकों को मजल लोड किया जाता था, यानी बंदूक में गोली और बारूद को नाल के मुहाने से भरमार इस तरह डाला जाता था। अंग्रेजों की स्टैंडर्ड इशू बंदूकें थी ब्राउन बेस। ये भी एक तरह की मस्केट सी थी। इनमें भी पहले बैरल के मुंह से गन पाउडर भरा जाता था, इसके बाद लेड यानी शीशे की दो गोलियां अलग से डाली जाती, इसके बाद एक छड़ी से इन्हें अंदर ठूंस दिया जाता। जब बंदूक चलाने की बारी आती, छड़े के मुंह पर कपड़ा लगाकर दोबारा उसे बैरल के अंदर ठूंसा जाता ताकि गन पाउडर और गोली सही से सेट हो। चूंकि ये तरीका झंझट भरा और टाइम लेने वाला था, इसलिए कंपनी ने अपनी फौज को एक नया हथियार दिया, एनफील्ड पैटर्न 1853 या P53। थी P53 भी एक मस्केट ही, लेकिन इसमें गोली लोड करने को सिंपल बनाने का प्रयास किया गया था। चूंकि P53 में एक राइफल बोर लगा था, यानी कि अंदर जो उसकी नाल थी उसमें धारियां थी, उसकी गोली घूमते हुए निकलती थी, हवा में कलाबाजी नहीं खाती थी जैसा कि ब्राउन बेस में था। ब्राउन बेस में स्मूथ बोर था, एक चिकनी नाल थी, और इसलिए जब उसकी गोली बाहर निकलती थी तो हवा में कलाबाजी खाती थी, टम्बल होती थी, एक्यूरेट नहीं थी। लेकिन P53 की गोलियां काफ़ी एक्यूरेट थी क्योंकि वो मोमेंटम लेके निकलती थी, एंगुलर मोमेंटम, गोल घूमते हुए वो आगे बढ़ती थी। अब बारूद और गोली को अलग अलग लेकर चलने की ज़रूरत भी नहीं थी, क्योंकि एक कारतूस आया जिसमें बारूद और गोली दोनों साथ में थे। P53 के कारतूस में एक 0.577 इंच की गोली होती थी, आधे इंच की, और साथ में होता था बारूद। अब ये बारूद भीगकर खराब ना हो जाए इसलिए कारतूस को वाटरप्रूफ पेपर से लपेटा जाता। उस जमाने में पेपर को वाटरप्रूफ करने का एक ही तरीका था कि किसी तरह उसे ग्रीस कर दिया जाए, कुछ कुछ बटर पेपर जैसा कुछ आपको बनाना है। चर्बी या ग्रीस का काम था इस कारतूस को नमी से बचाकर रखना ताकि जरूरत पड़ने पर वो दगे। वक्त आने पर सिपाही मुंह से कागज को फाड़ता, इसके बाद जो गन पाउडर था उसे गन में भरता और गोली डाल देता। अंत में जो कागज़ बचता उसे उसी तरह इस्तेमाल किया जाता जैसे पुराने तरीके में कागज़ या कपड़े को किया जाता था। चूंकि इस तरीके में कारतूस पर लगे कागज़ को चबाना पड़ता था, और कारण है एक हाथ में आपके राइफल है, दूसरे हाथ में आपके कारतूस है, तो आप मुंह से चबा कर ही उसे फाड़ सकते हो। और बखेड़ा इसी बात से खड़ा हुआ। बात चलने के लिए कि कागज़ में सुअर और गाय की चर्बी लगी है, इससे हिंदू भी आहत हुए, मुसलमान भी। वैसे इस बात के प्रमाण मिलते नहीं हैं कि कारतूसों पर सुअर की चर्बी लगाई जाती थी, लेकिन गाय की चर्बी का जिक्र मिलता है। इंडियन एक्सप्रेस पर 5 अगस्त 2018 को प्रतीक कांजीलाल का एक शानदार लेख छपा। इसमें इंस्ट्रक्शन ऑफ मस्केटरी नाम के एक मैनुअल का हवाला दिया गया है, जिसके मुताबिक अंग्रेज सैनिकों को बंदूकों को भरना और चलाना सिखाया जाता था। इसके 1855 वाले संस्करण में कारतूस बनाने का तरीका भी बताया गया। दरअसल तब सिपाहियों से खाली वक्त में कारतूस बंधवाए भी जाते थे। तो विधि ये थी कि गोली ली जाए, उसको बारूद के साथ कागज में लपेटा जाए और फिर इस कारतूस को डुबोया जाए ग्रीस में। अब ये ग्रीस कैसे बनेगा? इसमें 6 हिस्से टालो के और एक हिस्सा मधुमक्खी के मोम का मिलाया जाएगा। अब यही जो टैलो था, उस जमाने में टैलो कहा जाता था गाय की चर्बी को। जब अंग्रेजों ने समझाने के लिए कहा कि लगाने को कारतूस पर मक्खन या घी भी लगा सकते हैं, तब सैनिकों का डाउट पक्का हो गया कि जरूर इसमें गाय की चर्बी है और ये कारतूस बगावत की एक तात्कालिक वजह बनकर उभरे। 1857 की क्रांति ने अंग्रेजों को सख्ते में डाला और ये सब हुआ एक बंदूक के चलते, एक कारतूस के चलते। इसलिए क्रांति के बाद जब ब्रिटिश सरकार ने सत्ता हाथ में ली, सबसे पहले उन्होंने एनफील्ड मस्केट्स के बदले एक दूसरी राइफल इशू की। कहानी का सार यह कि बंदूक से साम्राज्य चलाने वाले अंग्रेजों की सत्ता एक बंदूक के कारण ही खतरे में आ गई थी और ऐसा एक बार नहीं हुआ। इतिहास का एक लंबा चैप्टर बंदूकों के सहारे बताया जा सकता है। पहली बंदूक कैसे बनी, भारत में बंदूकें कैसे आई, रजवाड़े बंदूकों से लड़ना क्यों पसंद नहीं करते थे, ये सब जानेंगे आज के एपिसोड में। नमस्ते, मैं हूं Nikhil और आप देख रहे हैं Tarikh, जिसमें आज कहानी बंदूक की। अंतर्राष्ट्रीय हथियार विशेषज्ञ रॉबर्ट एल गुड ने भारतीय हथियारों पर एक कॉम्प्रहेंसिव बुक लिखी है, the Maharaja of Jodhpur guns. किताब में एलगुड बताते हैं कि भारतीयों का बंदूकों से पहला सामना 1527 में हुआ। खानवा के मैदान में राणा सांगा और मुगल बादशाह बाबर के बीच जंग हुई। इसमें बड़े पैमाने पर बारूद का इस्तेमाल हुआ था। इतिहासकार यदुनाथ सरकार के अनुसार राजपूतों के लिए ये एकदम अलग चीज़ थी, नई चीज़ थी बारूद। राजपूतों में एक बड़ा तबका ये मानता था कि बंदूक से शस्त्र कला नहीं पता चलती है, ब्रेवरी नहीं पता चलती है। राजपूत मानते थे कि किसी को बंदूक से मार गिराना और उसे तलवार से आमने सामने की लड़ाई में मारना, इन दो चीज़ों में ज़मीन और आसमान का अंतर है। बंदूकों को वो बुजदिल का हथियार मानते थे। राजस्थान का इतिहास लिखने वाले जेम्स टॉड के अनुसार राजपूत बंदूक को पसंद नहीं करते थे, वो बंदूकों को कोसते थे और अपने विरोधियों के सामने बराबरी से उतरने के बजाय वो अपने घोड़े से गिरकर मरना ज़्यादा गरिमा से भरा मानते थे। समय के साथ हालांकि रजवाड़ों ने भी बंदूकों का इस्तेमाल शुरू किया। मुगल इतिहासकार बदायूनी के अनुसार बाबर के हिंदुस्तान आने के बाद से राजपूत फौज में भी वॉरफेयर का तरीका बदला। बदायूनी के अनुसार हल्दी घाटी के युद्ध में एक हाथी को गोली लगी थी, जिससे जाहिर होता है कि दोनों तरफ से बंदूक का इस्तेमाल हुआ था, बारूद का इस्तेमाल हुआ था। बंदूकों ने भारतीय इतिहास पर क्या असर डाला, इसकी एक बानगी akbar के Chittorgarh अभियान में मिलती है। जब मुगलों ने Chittorgarh का हमला किया तो लाख कोशिशों के बावजूद वो किले को भेद नहीं पा रहे थे। जितना नुकसान दिन में करते, Chittorgarh की फौज रातों रात मरम्मत कर लेती थी। एक रात बादशाह akbar एक ऊंचे टीले पर चढ़कर मुआयना कर रहे थे अपनी फौज का। तभी उन्हें किले पर कोई खड़ा दिखाई दिया। ऐसे किले पर किसी का दिखना कोई नई बात नहीं थी, पर उस इंसान की बॉडी लैंग्वेज से बादशाह akbar को लगा कि ये जरूर कोई महत्वपूर्ण व्यक्ति है। akbar ने निशाना लगाया और गोली चला दी। गोली अपने निशाने पर लगी भी और वो इंसान गिर गया। कुछ समय बाद मुगल फौज को पता चला कि मारा गया व्यक्ति और कोई नहीं, महाराणा उदय सिंह के खास jaimal rathore थे। jaimal rathore के जिम्मे ही किले को छोड़कर महाराणा पहाड़ी पर चले गए थे। कहते हैं कि अगर वो गोली उस रात jaimal rathore को न लगती तो Chittorgarh का इतिहास आज कुछ और ही होता। जैसा पहले बताया, बंदूकों ने इतिहास के कई मोड़ों पर निर्णायक असर डाला। तो चलिए अब जानते हैं कि बंदूकों की शुरुआत कहां से हुई। बकिंघम पैलेस का नाम आपने सुना होगा, ब्रिटिश राजशाही का राजमहल है। ऐसा ही एक राजमहल और है विंडसर कैसल। 14वीं शताब्दी में विंडसर कैसल में एक शस्त्र तैनात रहता था। एक मशीन थी जिसमें गोलों को रखकर तेज झटके से फेंका जाता था। अगर आपने बाहुबली देखी है तो उसमें एक सीन है जिसमें कालकेय से लड़ाई के दौरान बाहुबली बड़े बड़े गोले फेंकता है, बाद में उसमें कपड़ा बांधकर भी फेंकता है जिससे आग लग जाती है। विंडसर कैसल में खड़ा शस्त्र कुछ इसी प्रकार का था और इसका नाम था डोमिना गनिल्डा। इस नाम के दूसरे हिस्से से ही गन बना, या हिंदी में जिसे बंदूक कहा गया। पहली बंदूक कब बनाई गई इसका ठीक ठीक उत्तर बताना मुश्किल है, लेकिन सबसे पहली बंदूक चीन में बनी ये निश्चित है, क्योंकि बारूद भी वहीं से आया। 9वीं शताब्दी में चीन के लोगों ने गन पाउडर का आविष्कार किया। गन पाउडर ही वो बेसिक चीज़ बनी जिसने बंदूकों के विकास में अहम भूमिका निभाई, तोपों के विकास में भी। शुरुआत के दिनों की बंदूक को नाम दिया गया फायर लांस। इसमें एक लंबे से बांस के आगे एक भाला जैसा लगा रहता था। बांस के अंदर गन पाउडर भरा जाता, साथ ही उसमें कीले और लोहे के छर्रे भर दिए जाते। जैसे ही गन पाउडर में आग लगाई जाती, लोहे के छर्रे बाहर आते। इस शुरुआती बंदूक की रेंज हालांकि बमुश्किल 3-4 मीटर होती थी। उस जमाने के हिसाब से बड़ा घातक हथियार। एक टिपिकल क्लासिकल गन या राइफल जैसी हम आज देखते हैं, वो डिज़ाइन 1500 के आसपास तैयार हुआ और ये मस्केट्स थी। ऐसी एक Musket जिसे matchlock कहते हैं, उससे पुर्तगालियों ने बनाया। पुर्तगाली matchlock को भारत लेकर आए। इसमें एक जलने वाली बत्ती लगाई जाती थी और इसकी मदद से पहले गन पाउडर में आग लगती और वो गोली को बाहर फेंकती थी धमाके से। पुर्तगालियों के matchlock के अलावा ऑटोमन साम्राज्य से हासिल की गई बंदूकें मुगलों के जरिए भारत आई।
भारत में भी हालांकि लोकल बंदूकें बनती थी जिन्हें तोरादर कहा जाता था। ये शुरुआती राइफल्स थी, शुरुआती गन्स कहना चाहिए। छोटी और एक हाथ से चलने वाली बंदूकों के विकास में क्रांति लाने का श्रेय जाता है एक शख्स को जिसका नाम है सैमुअल कोल्ट। 1836 में सैमुअल कोल्ट ने लॉक और स्प्रिंग डिजाइन वाली एक रिवॉल्वर का पेटेंट कराया। कोल्ट के डिजाइन में आगे चलकर और बदलाव हुए। स्मिथ एंड वेसन के साथ मिलकर कोल्ट ने रिवॉल्वर का एक ऐसा मॉडल बनाया जिसमें गोलियों का कंपार्टमेंट साइड से बाहर निकल जाता था, बिल्कुल जैसा आपने गब्बर सिंह की रिवॉल्वर में देखा है। ये मॉडल इतना लोकप्रिय हुआ कि 20वीं सदी आते आते रिवॉल्वर के बाजारों में इसका एक छत्र राज हुआ। रिवॉल्वर और राइफल्स का विकास साथ साथ चलता है। 20वीं सदी में कई तरह की बंदूकें अस्तित्व में आई। अपनी अलग अलग खूबियों की वजह से ये सभी गन्स लोगों के बीच काफ़ी प्रचलित भी हुई। एक एक कर इनके बारे में जानते हैं। डबल बैरल वाली शॉटगन, जैसा कि नाम से जाहिर है, इस बंदूक में दो बैरल्स थी, होती भी हैं, और पार के लिहाज से गन बहुत ही ताकतवर थी। 12 गेज की गोली वाली शॉटगन्स के बारे में एक कहावत यह है कि धरती पर पाए जाने वाले किसी भी जीव का, चाहे गैंडा हो या हाथी, एक गोली में काम तमाम कर सकती है। इसके साथ ही शिकार और स्पोर्ट्स में भी शॉटगन्स बहुत लोकप्रिय हुई। दूसरा नाम है स्पेंसर रिपीटिंग राइफल का। हम famous guns की बात कर रहे हैं। इस बंदूक को यह नाम मिला इसके डिजाइन करने वाले क्रिस्टोफर स्पेंसर के नाम पर। 7 राउंड वाली मैगजीन के साथ आने वाली स्पेंसर रिपीटिंग राइफल अमेरिकी सिविल वॉर में घुड़सवार फौजों की सबसे पसंदीदा राइफल थी, कैवलरी की। रिपीटिंग राइफल्स को आप ऑटोमेटिक हथियारों की शुरुआत की तरह मान सकते हैं, क्योंकि इनमें बंदूक को बार बार मैनुअली लोड करने की ज़रूरत नहीं पड़ती थी। मैगजीन खाली होने तक ये बंदूक के राउंड दाग सकती थी। अगला फेमस नाम आता है मैक्सिम गन का, जिसे बनाया था एक अमेरिकन बॉर्न ब्रिटिश ने, जिनका नाम था हिरम मैक्सिम। इस गन ने machine guns की दुनिया में क्रांति लाई। इसमें हर गोली चलने के बाद जो रिकॉयल होता है, यानी जो नाल पीछे आती है, उसी झटके का इस्तेमाल करके अगली गोली भी चलती थी। 1884 की बनी मैक्सिम गन 600 राउंड प्रति मिनट की क्षमता से फायर करती थी। इस वजह से ये gun British, German, Italian, Swiss, Austria और रशियन सेनाओं की फेवरेट हो गई। पहले विश्व युद्ध में इस गन का बड़े पैमाने पर इस्तेमाल हुआ। ये मैक्सिम की machine gun की ही then थी कि ट्रेंच वॉरफेयर शुरू हुआ। ट्रेंच यानी एक खंदक जिसमें कुछ कुछ दूरी पर machine gun की पोस्ट बनाई गई। इसकी वजह से आगे बढ़ते हुए दुश्मन को रोकने के साथ साथ उसे भारी नुकसान पहुंचाया जा सकता था, क्योंकि वॉल्यूम ऑफ फायर बहुत है। अगला नाम उन्होंने जरूर सुना है जिन्होंने पबजी खेला है, Tommy gun या थॉमसन गन, एक हल्का पर असरदार हथियार। इसके आविष्कारक जॉन थॉमसन ने इसे लॉ एनफोर्समेंट एजेंसियों के लिए बनाया, पर ये उन क्रिमिनल्स के पास भी पहुंच गया जिन्हें लॉ एनफोर्समेंट वाले ढूंढ रहे थे। इस गन का क्रेज गैंगस्टर्स में इतना बढ़ गया कि अमेरिकी सरकार ने इसे बैन किया। फिर भी इस गन ने सेकेंड वर्ल्ड वॉर में अपना जलवा दिखाया और ब्राउनिंग ऑटोमेटिक राइफल के बाद Tommy gun सैनिकों का सबसे पसंदीदा हथियार रही।
अब बात हो रही है बंदूकों की तो AK 47 के जिक्र के बिना कहानी अधूरी रह जाएगी। AK 47 यानी automatic Kalashnikov 47। Law enforcement agencies हों, सेना हो, टेररिस्ट हों या क्रिमिनल्स हों, AK 47 ने किसी को निराश नहीं किया है। इस गन के बारे में कहावत है कि मानव इतिहास में अगर किसी हथियार ने सबसे ज़्यादा लोगों की जान ली है तो वो AK series की राइफल्स ही हैं, AK 47। इस गन को बनाने वाले व्यक्ति का नाम था मिखाइल क्लाश्निकोव। उन्हीं के नाम पर इस बंदूक का नाम ऑटोमेटिक क्लाश्निकोव 47 पड़ा। 47 इसलिए क्योंकि 1947 में बनी थी। मिखाइल ने इसे सोवियत मिलिट्री के लिए बनाया था। बाद में इस गन की इतनी कॉपीज बनी कि आज ये अंदाज़ा लगाना भी मुश्किल है कि दुनिया में कितनी AK-47 हैं। हाल ही में पूर्व राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप पर गोली चली है, आपने देखा भी होगा। सीक्रेट सर्विस ने हमलावर को तो मार गिराया, पर उसके पास से मिली बंदूक ने लोगों का ध्यान खींचा। ये बंदूक थी AR-15 assault rifle. 21वीं सदी के सबसे लोकप्रिय और सटीक हथियारों में से एक है। आम लोगों में इस राइफल का ऑटोमेटिक वर्जन M16 काफ़ी पॉपुलर है। खासकर अमेरिका के मास शूटर्स में आपको ये राइफल बहुत मिलेगी, वो बड़ा यूज़ करते हैं। इसके दो वर्जन्स हैं, फुली और सेमी ऑटोमेटिक। फुली ऑटोमेटिक में जहां एक बार ट्रिगर दबाने पर सारे राउंड्स फायर किए जा सकते हैं, वहीं सेमी ऑटोमेटिक में एक बार ट्रिगर दबाने पर एक गोली निकलती है। बस समानता इतनी है कि मैगजीन खाली होने तक इन्हें आपको रीलोड नहीं करना पड़ता है मैनुअली, इसी वजह से पॉपुलर है। इसी नोट पर आज का एपिसोड यहीं पर समाप्त करते हैं। मानस ने इसे लिखा है। आप देखते रहिए The Lallantop.